देखिए शक्ति की उपासना विभिन तरीकों से की जाती है एक तीन देवियों का स्वरूप है एक नवदुरगा का स्वरूप है और एक दस महाविद्या का स्वरूप है क्या है ये स्वरूप? माता की पूजा दो तरीके से की जाती है जिसमें एक वैदिक रूप से की जाती है जिसमें नव दुर्गा की उपासना होती है और जब मा दुर्गा की तंत्र साधना की जाती है देवी की उपासना तांत्रिक रूप से की जाती है तो उसमें दस महा विद्या की उपासना होती है दस महाविद्या की उपासना देवी की सर्वोच उपासना मानी जाती है और इसमें देवी के दस स्वरूपों से हर तरह की कामना की जा सकती है ये दस महाविद्या की पूजा तंत्र की पूजा है इसलिए बिना पूर्ण जानकारी के और बिना किसी गुरू के निर्देशन के आप दस महाविद्या की पूजा नहीं कर सकते नवरात्री में इनकी उपासना करने से शीग्रफल मिलता है तंत्र साधना के रूप में आप दस महाविद्या के सारे स्वरूपों की पूजा कर सकते हैं या किसी एक स्वरूप की विशेश पूजा करने को अगर आपको गाइड किया जाए तो आप एक स्वरूप की पूजा भी नवरात्री में कर सकते हैं एस्टो तक एप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक एप और चुटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट एस्टॉलोजर से